दोस्तों, इस समय बिहार में भूमि सर्वेक्षण का काम चल रहा है, लेकिन सबसे बड़ी समस्या है जिनके पास अपने ज़मीन के कागजात नहीं हैं वह लोग काफ़ी परेशान हैं और ऑफिस के चक्कर काट रहे हैं। लेकिन दोस्तों, सरकार द्वारा बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। अब आपको किसी ऑफिस में भी जाने की ज़रूरत नहीं है और आपका कागजात भी मिल जाएगी। कैसे मिलेगी, क्या अपडेट है, पूरी जानकारी इस वीडियो में कवर किया हूं आप लोग के लिए, तो वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। दोस्तों, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दे, क्योंकि यहाँ पर जो भी जानकारी आपको दी जाती है बिल्कुल सही और सटीक। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सभी जानकारी को जानते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपको Bihar land sarve ज़मीन के दस्तावेज मुहैया कराना अब सरकार की जिम्मेवारी है। बाढ़ग्रस्त रैयत को मिलेगी बड़ी राहत। यानी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सरकार उन सभी रैयत को कागजात मुहैया कराएगी जिनके दस्तावेज बाढ़ में बह गया है या पानी में डूबने से खराब हो गया है, नष्ट हो गया है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एक साल के अंदर ज़मीन मालिकों को विभाग कागज़ उपलब्ध कराएगा कराएगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह आपको 4 अक्टूबर का खबर है, कोई फेक वीडियो नहीं है। आप लोग देख सकते हैं, नीचे आइएगा आइएगा पूरी जानकारी आपको मिल जाएगा। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार जो मंत्री हैं दिलीप जायसवाल ने बाढ़ग्रस्त इलाके के रैयत को बड़ी समस्या का समाधान कर दिया। बाढ़ में बह बह गए जो ज़मीन का दस्तावेज है उनको लेकर दोस्तों आपको परेशान रैयतों को राहत देने के लिए मंत्री ने आश्वास आश्वस्त दिया है कि ज़मीन के कागज़ को लेकर किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। सरकार उन सभी रैयत को कागजात मुहैया कराएगी जिनका दस्तावेज बाढ़ में बह गया है या पानी में डूबने से खराब हो गया है। एक साल के अंदर ज़मीन मालिक को विभाग कागज़ उपलब्ध कराएगा। मंत्री ने कहा कि ज़मीन के कागज़ का उपलब्ध कराने की जिम्मेवारी अब राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की है। इसको लेकर अंचला अधिकारी को आदेश भी जारी किया गया है। यानी दोस्तों देखिए यहाँ पर मंत्री द्वारा आदेश भी जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों ऐसे नहीं कि 16 जिले में बाढ़ आया है तो वहीं पर यह सभी जगह धीरे धीरे करके लागू हो जाएगा। बहुत सारा व्यक्ति के पास उनके ज़मीन के कागज़ नहीं है तो अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। पिछले दिनों आई बाढ़ में बह गए कई रैयतों का दस्तावेज। तो दोस्तों वहाँ पर जब कोसी का बांध टूटा था तो बहुत सारा व्यक्ति का एक पर एक घर में पानी आया जिसके कारण दस्तावेज नष्ट हो गया, ख़राब हो गया। तो इस प्रकार से यहाँ पर निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों यह जो मंत्री साहब है जायसवाल जी, उनके द्वारा यह सराहनीय कार्य है, क्योंकि बहुत सारा व्यक्ति के पास दस्तावेज नहीं था, वह लोग कमेंट भी कर रहे थे। पिछले दिनों नेपाल में आई भारी बारिश के बाद तमाम आपको दोस्तों यहाँ पर जो खोल दिया गया था गेट, जो पानी का गेट होता है खोल दिया गया, जिसके बाद कई तटबंध टूट जाने से बिहार के इलाकों में बाढ़ का पानी घुस गया। अचानक पानी गांव घर में घुस जाने के कारण ज़्यादातर लोग घर में रहे कागजात नहीं निकाल पाए। घर रखे में डॉक्यूमेंट भीग कर नष्ट हो गया, जिसके कारण कई लोगों का सर्वेक्षण काम नहीं होने का डर सताने लगा। ऐसे में दोस्तों आपको विभाग द्वारा यह सब कुछ मुहैया कराया जाएगा। मंत्री दिलीप जायसवाल ने बड़ी राहत दी है। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार रैयतों की समस्या बखूबी समझ रही है, उनके लिए सरकार विशेष व्यवस्था करेगी, इसलिए रैयत को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सोलह जिले का यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मिलेगी राहत, जो कि सोलह जिले अभी है उनको ही यह राहत मिलेगी, यानी धीरे धीरे करके सभी जिले में लागू भी लागू भी हो जाएगा। मंत्री ने कहा कि बाढ़ग्रस्त इलाके को रैयत को राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग जमीन कागजात उपलब्ध कराएगा, जिसमें किसी तरह की परेशानी की रैयतों को नहीं झेलनी पड़े। बिहार में ऐसे सोलह जिले हैं, किशनगंज, गोपालगंज, शिवहर, सीतामढ़ी, सुपौल, मधेपुरा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मधुबनी, दरभंगा, सारण, सहरसा, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, अररिया, कटिहार, खगड़िया। बाढ़ग्रस्त जिले के यहाँ रहने वाले रैयत जमीन का सर्वेक्षण को लेकर परेशान है, लेकिन मंत्री दिलीप जायसवाल ने आश्वासन के बाद अब उन्हें बड़ी राहत मिली है। यानी दोस्तों आश्वासन के बाद बड़ी राहत मिल चुकी है। तो आप लोग के लिए दोस्तों यह बड़ी खबर थी, क्योंकि आप सभी का बहुत लोग परेशान थे डॉक्यूमेंट को लेकर। तो दोस्तों यह खबर को लेकर मन में राय आपको क्या है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। जय हिंद, नमस्कार।